नमस्कार केमिनेट के मेरे सहयोगी डाक्टर हर्षवर्धन जी वीभा के नेशनल प्रेजिडेंट डाक्टर वीजे बठकर जी सनमान्य वेज्ञानिक गाण देविय और सज्जनो त्योहर, उत्सव, फेस्टिवल ये भारत का करेक्टर भी है और भारत का temperament भी है और भारत के tradition भी है आज के इस फेस्टिवल में हम science को celebrate कर रहे हैं हम उस human spirit को भी Bubble कर रहे हैं जो हमें लगातार इनोवेट करने के लिए प्रोज़ाइग करती हैं. Friends, India has a rich legacy in science, technology and innovation. Our scientists have done path-breaking research. Our tech industry is at the forefront of solving global problems. But, India wants to do more. We look at the past with pride, but want an even better future. साथ्यों, इस्टे लिए भारत बेजिक्स पर जोड़ दे रहा है. आप सभी से बहतर ये कौन जानता है कि scientific temper develop करने के लिए बच्पन से बहतर समय क्या हो सकता है? आज भारत के education system में structural reforms किये जा रहे हैं. ताकि किताबी ज्यान से आगे निकल कर spirit of inquiry को बढ़ावा मिले. तीन दसक के लंबे समय के बाद देश को national education policy मिल चुकी है. इस policy के education sector को focus ही बदल गया है. पहले outlets पर focus था, अब outcomes पर है. पहले textbook की पढ़ाई पर focus था, अब research और application पर है. नई national education policy एक ऐसा माहोल देश में बनाने पर भी focus कर रही हैं, जिससे top quality teachers का एक pool देश में तयार हो सके. ये approach हमारे नए और उभरते scientist को भी मदद करेगी, encourage करेगी. देवी और सजनो, education sector में जो ये बढ़लाव किये जा रहे हैं, इनको compliment करने के लिए अटल innovation mission भी शुरू किया गया है. ये mission inquiry को, enterprise को, innovation को एक प्रकार से celebrate करता है. इसके तहट, देश भर के अने स्कूलों में, अटल tinkering labs तयार किये जा रहे हैं, जो innovation के नए playground सिद्ध हो रहे हैं. इन labs से, हमारे स्कूलों में, science से जुड़ा infrastructure बहतर हो रहा है. higher education में, अटल incubation center तयार किये जा रहे हैं, ताकि देश में, R&D से जुड़ा ecosystem तयार हो. इसी तरह, जादा और बहतर engineering college, जादा IIT बनाने पर भी बल दिया जा रहा है. साथ यो, quality research के लिए, सरकार, prime ministers, research, fellowship, scheme को भी चला रही है. इसका लक्ष है, कि जो देश का best talent है, उसे अपनी पसंद की research करने में और सुविधा मिले. देश की सभी IITs, सभी IISCRS, Bengaluru के Indian Institute of Science, और कुछ Central Universities, और NITs में ये extreme students को काफी आर्थिक मदद दे रही हैं. देश के अन्य, Recognize Institute और University में पढ़ रहे छात्र छात्राओं को इसका लाब मिल सके, इसके लिए 6-7 महने पहले स्किम में कुछ बढ़ावी किये गए हैं. साथियों बीते कुछ महनों से मेरी अनेग साइन्टिस से चर्चा हुई है. हाल में ही भारत ने वैवोव समीट भी होस्ट की थी. महने भर चली इस समीट में पूरी दुनिया से भारतिये मुल्के वेज्ञानी को और रिसर्चर्स को एक मंच पर इखटा किया गया. इसमें करीब 23,000 साथियों ने हिस्सा लिया, 700 घंटों से भी जादा की डिस्कसन हुई. मेरी भी अनेकों साइन्टिस से बात्चित हुई. इस बात्चित में जादा तर दो चीजों पर बल्व दिया. ये दो बाते हैं, ट्रस्ट और कॉल्लबरेशन. देश आज इसी दिशा में काम कर रहा हैं. All our efforts are aimed at making India the most trustworthy center for scientific learning. At the same time, we want our scientific community to share and grow with the best of global talent. No wonder, India has become very active in hosting and participating in hackathons. They are held in India and abroad. It gives both exposure and opportunity to our scientists. साथियों, science और technology तब तक अधूरी हैं, जब तक इसका benefit और access हर किसी के लिए संभव ना हो. बीते छे साल में युवाओं को अवसरों से कनेक करने के लिए देश में science और technology के उप्योग का विस्तार किया है. Science and technology अब भारत में अभाव और प्रभाव की खाई को भरने का एक बड़ा bridge बन रही है. इसकी मदद से पहली बार गरीब से गरीब को भी सरकार के साथ, सिस्टिम के साथ सीधा जोड़ा है. डिजिटल टेकनलोजी से सामान ने भारतियों को ताकत भी दी हैं और सरकारी सहायता की सीधी तेज डिलेवरी का भरोसा भी दिया है. आज गाउं में इंटरनेट यूजर्स की संख्या सहरों से जादा है. गाउं का गरीब किसान भी डिजिटल पेमेंट कर रहा है. आज भारत की एक बड़ी आबादी स्मार्ट फोन आधारित एप से जुड़ चुकी है. आज भारत ग्लोबल हाई टेक पावर के इवलूशन और रिवलूशन दोनों का सेंटर बन रहा है. साथियों, भारत अब विश्वस्तरिय शिक्षा, स्वास्त, कनेक्टिविटी, गरीब से गरीब तक गाउं गाउं तक पहुचाने के लिए हाई-टेक सॉलुशन बनाने और अपनाने के लिए तत्पर है. भारत के पास हाई-टेक हाइवेश के लिए डेटा, डेमोग्राफी, डिमान और इन सब को सम्हानने के लिए संतुलान और सवरक्षन देने के लिए डेमोक्रेसी भी है. इसलिए दुनिया आज भारत पर इतना भरोसा कर रही है. साथ क्यों, हाल में डिजिटल इंडिया अभियान का और विस्तार करने के लिए पी-एम बानी स्कीम भी शुरूतात की गई है. इससे पूरे देश में, पब्लिक स्पेस में, सब के लिए क्वालिटी, वाइफाई, कनेक्टिविटी संबभ हो जाएगी. इसका सीधा लाब साइंस को भी होगा, क्योंकि देश के गाउं का युवा भी दुनिया की बेस साइंटिफिक नॉलेज को आसानी से हासिल कर पाएगा. सात्यों, हमारे देश में, वाटर स्केरिसिटी, पॉलूशन, स्वाइल क्वालिटी, फूर्ड सिक्रिटी जैसी अनेक चुनोतियां है, जिनका आदुनिक हल साइंस के पास है, हमारे समंदर में जो वाटर, एनरजी और फूर्ड का खजाना है, उसे तेजी से एक्ष्प्लोर करने में भी साइंस की बड़ी भूमिका है. जी तरह हमने स्पेस के सेक्टर में सभलता पाई, वैसे ही हमें डीप सी के खेत्रे में भी सभलता पानी है, भारत इसके लिए डीप ओशन मिशन भी चला रहा है, साथियों, साइंस जो कुछ हम नया हासिल कर रहे हैं, इसका लाप हमें कॉमर्स में व्यापार कारोबार में भी होगा. अब जैसे स्पेस सेक्टर के रिफॉर्म्स किये गए हैं, इससे हमें अपने युवाओं को, देश के प्राइवेट सेक्टर को भी, आसमानी नहीं, असीम अंतरिक्ष की बुलंदिया चुने के लिए एन्करेज कर रहे हैं. जो नई प्रोड़क्षन लिंक इंसेटिव स्कीम है, इसमें भी साइन्स और टेक्लोलोजी से जुड़े सेक्टर पर फोकस रखा गया है. ऐसे कदमों से साइन्स और टेक्लोलोजी से जुड़ा एको सिस्टिम बहतर होगा, इससे इनोवेशन के लिए जादा रिसोर्स जनरेट होंगे, इससे साइन्स और इंडेस्ट्री के बीच पार्टर्शिप का एक नया कल्चर तयार होगा, चाए हाइड्रोजन एकोनामी हो, ब्लू एकोनामी हो, या फिर आर्टिफिशल इंटेलिजन्स का उप्योग हो, नए कॉलोबरेशन से नए रास्ते निकलेंगे, मुझे विश्वास है कि फेस्टिवल, साइन्स और इंडेस्ट्री के बीच, स्पिरिट अब कोडिनेशन और कॉलोबरेशन को नया आयाम देगा. Currently, the biggest challenge facing science may be a vaccine for COVID pandemic. However, this is a challenge for now. The biggest long-term challenge science faces is to attract high-quality youngsters and retain them. Often, the domain of technology and engineering seems more attractive to the youth than pure science. However, for any country to develop, it needs science to power it. Because, as they say, what is called science today becomes the technology of tomorrow and engineering solution later. So, the cycle must start with attracting good talent into our science domain. For this, the government has announced scholarship at various levels, but it needs a big outreach from within the science community as well. The excitement surrounding Chandrayaan Mission was a great starting point. We saw a lot of interest from youngsters. Our future scientists will come from there. All we need to do is inspire them. Friends, through this gathering, I want to invite the global community to invest in India, to Indian talent and innovate in India. India has the brightest minds. India celebrates a culture of openness and transparency. The government of India stands ready to address any challenge and improve the research environment here. This has made it difficult to do all the Righteous diplomas through the coins. Yeah, that's when it's the Director, the woman of India grows up as well. वाले हमारे वेज्ञानिकों में देखी है हमारे वेज्ञानिकों ने कोरोना के विरूर लड़ाई में हमें आगे रखा है बहतर सिद्धी में रखा है साथियूं दो हजार वर्ष पूर्वा महान तमिल संथ और समाच उधारण तिरुवल वर जी ने जो सुत्र वाक्या जो मंत्र दिये गए थे वो आज भी उतने ही सटीग है रिलेवेट है उन्होंने कहा था in sandy soil when deep you dull you reach the springs below the more you learn the freer streams of wisdom flow याने रेलती ली धरती में जितना गहरा आप खोते जाएंगे एक दिन पानी तक जरूर पहुंचेंगे ठीक वैसे ही जैसे आप जितना जादा सिखते जाएंगे एक दिन ज्यान के बुद्धि मत्ता के प्रवा तक जरूर पहुंचेंगे मेरा आप सभी से आग रहें सिखने की इस पक्रिया को लर्निंग के प्रोसेस को कभी मत रुकने दीजिए जितना आप सीखेंगे जितना आप अपने स्किल्स को डेवलप करेंगे उतना ही आपका भी विकास होगा और देश का भी यही स्पिरीड आगे सम्रुद्ध होती रहे साइंस भारत के पुरी दुनिया के विकास को उर्जा देती रहे इसी कामना इसी विश्वास के साथ आप सभी को बहुत पहुत शुब कामना है तैंक यू तैंक यू बेरी मच और खबरों के लिए इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले